हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए। चलिए हम शुरू करते हैं।
हेलो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज हम जमाएँगे दही मलाई वाली और उसके बाद में हम बनाएँगे नींबू पानी पुदीने वाली। तो इसलिए दोनों आइटम आज हम बिल्कुल सरल तरीके से बताएँगे। आप भी अपने घर में इस तरह सरल तरीके से नींबू पानी और दही जम जमाएँगे। उसके बाद में हमने एक लीटर बुफेलो मिल्क लिया है, जो पहले से उबला हुआ है, ये हम दोबारा उबाला दे लेंगे। तो थोड़ी देर में दूध हमारा जो है उबल जाता है। ये दूध हमारा उबल गया है। उसके बाद में हमने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। उसके बाद में हम इसको थोड़ा सा हिला देते हैं इस तरह, जिससे गर्म भाप निकल जाता है। उसके बाद में हम, ये हमारा कुंडा है मिट्टी वाला, जो मिट्टी के बर्तन वाला कुंडा बन आता है, बाज़ार में मार्केट में मिल जाता है। इसको अच्छी तरह पहले हम भिगो देते हैं पानी में, उसके बाद साफ़ सुथरा धो के इसमें हम दूध ऐड करेंगे। दूध बिल्कुल गर्म ऐड करना होता है, तो इसको हम कपड़े से पकड़ कर पतीले को और ऊपर से डालेंगे, काफ़ी ऊपर से डालना पड़ता है, जिससे ये कुंडे में झग बन जाता है। जब ऊपर से डालेंगे तो ऊपर दूध में हमारा झग बन जाएगा, मलाई सारी ऊपर आ जाती है। तो इस तरह हम ऊपर से डालेंगे, जितनी भी मलाई है, जितने फैट होता है आपके दूध में, ये मलाई ऊपर जम जाती है। जितने फैट वाला दूध होगा आपका, बढ़िया फैट वाला प्योर दूध होगा, तो मलाई उतनी ही मोटी इसमें आती है। तो इस तरह हमने कुंडा भर दिया है। उसके बाद में इसको हम ठंडा होने देंगे पंद्रह मिनट तक। तो पंद्रह मिनट के बाद हम लगाएंगे जाग। ये जब गुनगुना रह जाता है, ये हमारी दही है। जाग लगाने के लिए हमने ये बिल्कुल थोड़ी सी दही निकाली चम्मच में। उसके बाद में हम इसको चेक करेंगे कि हमारा दूध कितना गर्म होना चाहिए जाग लगाते समय। तो हम इसके बीच में हम अंगुल डालते हैं। पहले हम चम्मच नीचे रख देते हैं, एक दूसरा हम दूध निकालने के लिए। उसके बाद में ये अंगुल हम बीच में रख दिए। ये देखिए अच्छी तरह ये अंगुल हमारी जो सह जाए दूध में, तब हम जाग लगाते हैं। उसके बाद में ये चम्मच से हम थोड़ा सा दूध उसी कुंडे में से निकाल लेते हैं। उसके बाद में इसमें चम्मच में मिक्स कर लेते हैं दही के साथ। ये हमने दही के साथ अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। दही बिल्कुल थोड़ा होना चाहिए, ज़्यादा जाग नहीं लगाने की ज़रूरत होती है, नहीं दही हमारी खट्टी हो जाती है। इसलिए उसके बाद में मिक्स करके ये देखिए चम्मच इसके अंदर ले जाके अच्छी तरह हिला के मिक्स कर देते हैं। नीचे से हिलाना होता है जिससे हमारी ऊपर की मलाई ना हिले। उसके बाद में इसको हम कवर कर देते हैं।
अब इसको 10 घंटे के लिए रख दिया। बिल्कुल ये दही हमारी जम चुकी है। 10 घंटे के बाद ये हम दोबारा कवर को खोलेंगे। ये हमने खोल लिया। अब ये हमारी दही अच्छी तरह जम चुकी है। ये देखें, हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए, बिल्कुल मलाई जितनी है, मोटी सी मलाई होती है, ये ऊपर आ जाती है। जितने दूध में फैट होता है उतनी मोटी मलाई जमती है इसमें। तो इस तरह ये हमारी मलाई अच्छी तरह ऊपर जम चुकी है। कुंडा अच्छी तरह हमारा बिल्कुल बेस्ट जम चुका है। ये बहुत मीठी दही बन जाती है। अगर गर्म जाग, ज़्यादा गर्म जाग लगाओगे दूध का तो दही खट्टी हो जाती है, इसलिए गुनगुना जाग लगाना चाहिए। और इसके बाद में ये देखिए ऊपर मलाई जम चुकी है। अब इसको क्या करेंगे हम, सबसे पहले हम इसको फ्रिज में रख देंगे, पूरा चिल्ड बना लेंगे। तो ये हम इसके बाद में हम रखते हैं फ्रिज में इसको। तो ये हमारी जो मलाई देखे ऊपर दिख रही है, ये बहुत मोटी सी मलाई आ जाती है। जितना दूध आपका बेस्ट होगा, प्योर दूध होगा, उतनी मोटी मलाई आ जाती है। इसको कवर करके हम फ्रिज में रख देते हैं। इसको लिए, इसके लिए हम एक घंटे के लिए हम इसको फ्रिज में रख देते हैं। उसके बाद में हम नींबू पानी बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये तावे में जीरा भून लेंगे। अच्छी तरह ये जीरा अच्छी तरह लाल हो जाए, बिल्कुल हल्का हल्का काला सा हो जाए, तब हमारा जीरा अच्छी तरह भून जाता है। इसको भून के हमने निकाल लिया है। उसके बाद में मिक्सी का जार लिया है। ये हमने चार नींबू काट लिया है, इसको आठ पीस कर लिए हैं काट के। उसके बाद में इस जार में अच्छी तरह हम निचोड़ देंगे। सारा नींबू अच्छी तरह हम निचोड़ देते हैं। इस तरह हम ये निचोड़नी हमारी है लकड़ वाली, इससे हम अच्छी तरह निचोड़ देते हैं सारा रस। इस तरह जो है हाफ हाफ नींबू रख के हम अच्छी तरह निचोड़ देंगे, जिससे सारा रस इसका निकल जाए। हाथों से भी आप निचोड़ सकते हो, लेकिन बीज जो है, बीज जो है इसमें जाना नहीं चाहिए। तो इस तरह ये हमारे नींबू हमने निचोड़ दिया है। इसके बाद हम सारा निचोड़ देने, आपको दिखा दिया निचोड़ते वक्त। उसके बाद में इसके बाद हम सारा निचोड़ देंगे। ये सारा निचोड़ के हमने नींबू का रस जार में कर लिया है। उसके बाद में ये छः टेबल स्पून इसमें हमने शुगर ऐड किया है। उसके बाद में ये हमारा हाफ चम्मच से कम ही है, थोड़ा सा नमक हमने काला ऐड किया है। उसके बाद में ये हमारा जो जीरा भुना है, इसको हमने पीस लिया है और इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद में ये हमारा पुदीना है, ये हमारा 20 ग्राम पुदीना है, बिल्कुल हरा सा पुदीना है, जो इसमें हम जार में ही डाल देंगे। अब इसको अच्छी तरह हम कवर करके और मिक्सी कर देते हैं। बिल्कुल अच्छी तरह पेस्ट बना देना होता है। शुगर भी इसके साथ पेस्ट बन जाता है। उसके बाद में इस डोंगे में हमने आइस क्यूब बर्फ़ डाला है। ये हमने 15-20 पीस हमने आइस क्यूब बर्फ़ डाला है।
उसके बाद में इसी डोंगे में हम अपना जो पेस्ट बनाया पुदीने का, और इसमें शुगर भी है, नमक भी और जीरा भी सारा मिक्स करके बनाया है, इसमें हम छान देंगे, डोंगे में छान देंगे, छाननी से अच्छी तरह छान देंगे। तो इससे हिलाते रहेंगे, ये छन जाएगा। इसी में हम पहले ठंडा पानी ऐड कर देंगे। ये 500 सौ तक हमने ठंडा पानी इसमें ऐड कर दिया है। बिल्कुल बोतल में जो पानी है बिल्कुल ठंडा है, तो ये हमने ठंडा पानी ऐड कर दिया है, जिससे अच्छी तरह ये छन गया। जो मोटा सा होता है ये हमने छाननी में छान लिया है। उसके बाद में ये देखिए बिल्कुल नींबू पानी हमारा बर्फ़ वाला तैयार है। ये बहुत टेस्टी बन जाता है पुदीना के साथ, और जीरा पाउडर हमने जो भून के डाला है, इससे ये बहुत टेस्टी हमारा जो है नींबू पानी पुदीने वाला बहुत टेस्टी बन जाता है। उसके बाद में हम इसको अलग रखते हैं और हम ग्लास में ऐड करेंगे। तो ये हमने चार गिलास लिया है, इसमें हम अपना नींबू पानी ऐड करेंगे। तो पहले दो दो पीस हम आइस क्यूब बर्फ़ हम गिलास में डाल देंगे, जिससे ये बहुत अच्छी तरह ठंडा रहेगा और पीने में टेस्टी बहुत लगेगा। इस तरह हम गिलास को भर देंगे। ये हमने चारों गिलास अच्छी तरह भर देना है। तो इसके बाद हमने चारों गिलास भर के तैयार कर लिया है। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे नींबू, ये गार्निश करेंगे। नींबू पतला पतला चीर के हमने इस गिलास के ऊपर लगा दिया है। उसके बाद में हमने लगाया है पुदीना के पत्ते, जिससे ये देखने में बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद में ये हमारा नींबू पानी पुदीने वाला तैयार है। ये बहुत टेस्टी बनता है, गर्मी में पीने से पूरी तरावट आ जाती है और बहुत टेस्टी रहता है, इससे पूरी ठंडक मिलती है। और उसके बाद में ये हमारा नींबू पानी तैयार है। इस तरह आप भी अपने घर में नींबू पानी बना सकते हो। बाद में हम दिखाते हैं हम अपना दही जो हमने फ्रिज में रख दिया था। ये हमने एक घंटे के बाद बिल्कुल फ्रिज में ये चिल्ड हो गया है, अच्छी तरह ये ठंडा हो गया है। अब इसको हम आपको टेस्ट करके भी दिखाते हैं और मलाई भी इसकी दिखाते हैं किस तरह मलाई हमारी मोटी जमी हुई है। तो इस तरह आप दही बहुत मीठी जमती है, इस तरह आप भी अपने घर में दही जमा सकते हो। ये साइडों से देखिए हम चम्मच से साइड से कट कर देंगे। ये देखिए ये मलाई बहुत मोटी सी जमी हुई है। इस तरह मोटी मलाई जो है ऊपर आ जाती है। जितना फैट दूध का ज़्यादा होता है उतनी मोटी मलाई आ जाती है। तो ये मलाई पहले हम निकालेंगे अपने कटोरी में, हम टेस्ट करेंगे। तो ये हमारी मलाई निकल गई। उसके बाद थोड़ी दही भी लेंगे साथ में।
ये हमने मलाई निकाल दिया। उसके बाद में हम थोड़ी सी दही लेते हैं और टेस्ट करते हैं कि हमारी दही कितनी मीठी बनी है। ये बहुत मीठी दही बनती है तो ये हमने टेस्ट किया। अब हमारी दही बहुत मीठी और बेस्ट दही जम चुकी है। इस तरह की दही आप भी अपने घर में जमा सकते हो। उसके बाद आप हमारे चैनल पे जाइए तो हमारे चैनल पे खोए पनीर की आइटम, बेसन की आइटम, मैदे की आइटम, नमकीन आइटम और मिठाई की आइटम मौजूद।
तो आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाला बटन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली halwai वाली वीडियो हमारी आपके पास पहुंचती रहे। वीडियो देखने के लिए thank you so much.